तो बिग बॉस चाहते हैं कि आप ऐसे ही हमारे वीडियो को देखते रहिए अपने फेवरिट शो के रेगिलर अपडेट के लिए हेलो एवरिवन मैं हूँ आशू और एकबर फिर से आपके सामने हाजिर हूँ बिग बॉस से जूरी इंट्रेस्टिंग अपडेट के साथ तो आज है सैटेड़े यानि वीकेंड का वार सल्मान खान मिलने वाले हैं बाई मैं तो वीकेंड का वार का बेस अबरी से इंतिजार क होता है पूरे हफ्ते में जो यह लोग ड्रामे मचाते हैं हमारे कंटेस्टेंज उन सब का हिसाब किताब करने सल्मान खान आने वाले हैं और इस हफ्ते तो मतलब बहुत कुछ हुआ आपको भी पता है थ्री न्यू वाइल कार्ड एंट्रीज इसके लावा एक एगजिट प हो जाए इस हफते भी सल्मान खान का गुस्से वाला अवतार देखने के लिए अगर आपने लेटिस्ट प्रोमो देखा है तो सल्मान बेहत गुस्से में हैं क्योंकि उनके बार-बार कहने पर भी घर में वॉयलिंस जो है वो नहीं रुक रहा है इस हफते हमने फिर से देख ना सल्मान बेहत गुस्से में नजर आएंगे और उनके निशाने पर ना आज खास तौर पर रहने वाले हैं अरहान खान अरहान जब से घर में वापस आये हैं आज वाइल कार्ट से वो दो ही काम कर रहे हैं या तो वो रश्मी को इंप्रेस करने में लगे पड़े हैं या गर की बाहर की बातों को अंदर ला रहे हैं और कंटेस्टन से डिसक्स कर रहे हैं और इस बात से सल्मान खासे खपा हैं और सल्मान उनसे पूछते हैं उनके घर में कौन-कौन हैं और इस बीच प्रोमो में दिखाता है कि वो शादी और बच्चे की बात करें जिसको सुनकर रश्मी के चेहरे का रंग उड़ जा रहा है तो क्या लग रहा है आपको मतलब सलमान किस और हिंट कर रहे हैं क्योंकि अल्रेडी अरहान जो है ना वो न्यूस में बने में हैं for the wrong reason बाहर अमरिता धनोवा नाम की एक अक्टरस हैं जो लगातार उन पर आरोप लगा रही है कि अरहान उनके live-in partner रह चुके हैं और वो एक नमबर के fraud हैं लड़कियों को धोका देते हैं तो इस सलमान hinting about अमरिता आज के एपिसोर की जो सबसे बड़ी highlight है ना वो ये है कि आज सलमान जो है वो चार contestants को सीधे सीधे बाहर का रास्ता दिखाने वाले हैं और ये चार contestants हैं शेहनाज गिल, हिंदुस्तानी भाव सिधार चुकला और असिम रियाज सलमान बेहत गुस्से में इन चारों को कहते हैं कि घर में violence allowed नहीं है और उनके बार बार कहने के बाद भी इस हफ़ते ये चारों contestants जो हैं वो धक्का मुक्की में involved रहें जिसकी वज़े से सलमान ने इने सीधे-सीधे कह दिया कि get out हो जाओ तुम लोग बिग बॉस से यही नहीं बिग बॉस ने भी जो main gate है उसे open कर दिया तो क्या लग रहा है क्या ये चारों बाहर हो जाएंगे शो से क्योंकि बाकी contestants भी बेहर शौक नजर आए जैसे सलमान ये announce करते हैं या ये सिर्फ एक warning होगी इन लोगों को या यूं कहें कि ये last warning होगी क्योंकि इस बार जो है न वो limit थोड़ी क्रॉस हो गई है रश्मी के भी फ्रैक्चर हो गया है माहिरा के फ्रैक्चर हो गया है इसके अलावा कई contestants को गंभीर चोटे आई थी टास्क के दोरान तो इसको देखते हुए ये फैसला सलमान ने आज लिया है लेकिन आज रात ये देखने वाली बात होगी विकास गुपता जो एंटर तो करने वाले थे मिड़ वीक में लेकिन किसी वज़े से उनकी एंट्री नहीं हो पाई और आज विकास जो है वो बिग बॉस हाउस में एंट्री ले लेंगे इसके अलावा चार कंटेस्टेंट नॉमिनेटेड थे आसिम, हेमानशी, शेफाली और रश्मी एक कंटेस्टेंट इसमें से आज एलिमनेट हो जाएगा किसे चाहते हैं आप विक ठोना बताईए हमें अपने कॉमेंस के जरी और मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स वीडियो में ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे